नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जीवन कौशल सेक्शंस के अंतर्गत एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, जिसका नाम है अभिप्रेरणा यानी कि motivations. Students, super TET exam point of view से ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आपके super tet एग्जाम्स में तीन से चार प्रश्न पूछे जाने के चांसेस हैं और लास्ट उनहत्तर हज़ार एग्जाम्स में भी यहाँ से तीन प्रश्न पूछे गए हैं। इसलिए आप समझ सकते हैं कि इस टॉपिक का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है आपके super TET exam point of view से। अगली कुछ क्लासेस के माध्यम से हम इस टॉपिक को डिटेल में स्टडी करेंगे, जानेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और इस टॉपिक्स के उन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे जहां से आपके super tet एग्जाम्स में प्रश्न बन सकते हैं। और इसके बाद हम इस टॉपिक पर बेस्ड पचास से साठ प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे ताकि हमें आइडिया हो पाए कि इस टॉपिक के अंतर्गत जो हमने कवर किया है वो हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या वहाँ से प्रश्न बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, उन सभी बातों को समझने की कोशिश करेंगे और किस तरीके के प्रश्न बन रहे हैं, super tet एग्जाम्स में किस तरीके के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उन सभी पहलुओं को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं सबसे पहले प्रेरणा या अभिप्रेरणा कहते किसे हैं, यानी कि मोटिवेशंस हम किसको कहते हैं या प्रेरणा या अभिप्रेरणा हम किसको कहते हैं। तो इसके अंतर्गत जो आपका पहला पॉइंट बनता है स्टूडेंट्स, वो ये बनता है कि अभिप्रेरणा वह आंतरिक कारक है जो प्राणी को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। यानी कि अभिप्रेरणा हम उसको कहते हैं, उस आंतरिक कारक को कहते हैं जो कारक प्राणी को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। यानी कि आप अपने जीवन में जो भी कार्य करते हैं उस कार्य को करने के लिए अगर आपको कोई आंतरिक कारक प्रेरित करता है तो उसी को ही हम अभिप्रेरणा कहते हैं। यानी कि अभिप्रेरणा एक इंटरनली फैक्टर होता है जो किसी भी कार्य को करने के लिए आपको प्रेरित करता है और जिस वजह से आप उस कार्य को करते हैं उसी वजह को हम कहते हैं अभिप्रेरणा। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और अभिप्रेरणा को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि अभिप्रेरणा को इंग्लिश में मोटिवेशंस कहते हैं। यानी कि देखिए अभिप्रेरणा को इंग्लिश में मोटिवेशंस कहते हैं और जो ये motivation शब्द है ये एक लैटिन वर्ड मोटम से लिया गया है। यानी कि ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि motivation शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है। तो अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे कि मोटम शब्द जो कि एक लैटिन वर्ड है इसी से ही motivation शब्द की उत्पत्ति हुई है। और इस मोटम शब्द का अर्थ होता है टू मूव, यानी टू मूव का मतलब होता है गति प्रदान करना। तो ध्यान रखेंगे आप, टू मूव का मतलब होता है गति प्रदान करना। यानी कि जब भी आप कोई कार्य करते हो तो उस कार्य को करने के लिए अगर आपको कोई एक्स्ट्रा गति दी जाए तो उसी को ही हम मोटिवेशंस कहते हैं। यानी कि कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स की अभिप्रेरणा को हम इंग्लिश में मोटिवेशंस कहते हैं और motivation एक लैटिन वर्ड मोटम से लिया गया है जिसका अर्थ होता है टू मूव, यानी कि गति प्रदान करना या फिर धक्का देना। तो कहने का मतलब ये है कि आप कोई भी कार्य करते हैं तो उस कार्य को करने के लिए यदि आपको कोई एक्स्ट्रा से फोर्स दिया जाए, आपको कोई एक्स्ट्रा गति दी जाए, कोई मोशंस दिया जाए और आपकी कार्य करने की जो दर है वो बढ़ जाए, तो इसी को ही हम मोटिवेशंस कहते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और इन सभी पॉइंटों को भी जान पाए हैं जहां से आपके super tet एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न बनते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि अभिप्रेरणा व्यक्ति की वह आंतरिक शक्ति है जो उसे एक निश्चित लक्ष्य प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है। यानी कि जो अभिप्रेरणा है, यानी कि motivation है, वो किसी भी व्यक्ति की एक आंतरिक शक्ति होती है और वो ऐसी शक्ति होती है जो उसे निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आपका कोई भी एक फिक्स टारगेट है और उस टारगेट को पूरा करने के लिए आप लगातार परिश्रम करते हैं और उस टारगेट को पूरा करने के लिए अगर कोई इंटरनली फैक्टर आपको बार-बार प्रेरित करता है तो उसी को ही हम अभिप्रेरणा कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और अभिप्रेरणा को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि अभिप्रेरणा को अधिगम का हृदय भी कहते हैं। यानी कि देखिए ये जो पॉइंट है स्टूडेंट्स, यहाँ से सीधा-सीधा आपके एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाएगा कि अधिगम का हृदय कहते हैं किसको। ऑप्शन होगा अधिगम, अभिप्रेरणा, सृजनात्मकता या आत्मविश्वास। तो इस तरीके से आपसे प्रश्न सीधे-सीधे पूछे जाएंगे। तो अभिप्रेरणा जो है इसको हम अधिगम का हृदय भी कहते हैं, अभिप्रेरणा को हम सीखने का सुनहरा मार्ग भी कहते हैं, अभिप्रेरणा को हम सफलता का आधार भी कहते हैं और अभिप्रेरणा को हम अधिगम का राजमार्ग भी कहते हैं। तो ये सभी पॉइंट्स हम अभिप्रेरणा को कहते हैं। इसीलिए यहाँ से आपसे सीधा-सीधा प्रश्न पूछा जाता है कि सीखने का सुनहरा मार्ग किसको कहते हैं। तो अगर आपके ऑप्शंस में है अभिप्रेरणा तो आप अभिप्रेरणा के साथ जाएंगे। तो इसलिए आपसे सीधा-सीधा पूछा जाता है कि सीखने का सुनहरा मार्ग या सफलता का आधार किसको कहते हैं, तो भी हम उसको अभिप्रेरणा कहते हैं। अधिगम का राजमार्ग किसे कहते हैं, तो वो भी हम अभिप्रेरणा को कहते हैं। और अधिगम का हृदय भी हम किसको कहते हैं, अभिप्रेरणा को कहते हैं। तो इन सभी पॉइंटों को आप ध्यान रखेंगे क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न बनते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और अभिप्रेरणा को भी ईजिली समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अभिप्रेरणा के संबंध में मनोवैज्ञानिकों के क्या विचार हैं। यानी कि स्टूडेंट सीधे-सीधे आपके super tet एग्जाम्स में प्रश्न बनते हैं कथन देकर कि निम्नलिखित कथन किस मनोवैज्ञानिक का है। तो इसीलिए हम अभिप्रेरणा के संबंध में जो मनोवैज्ञानिकों ने अपने विचार दिए हैं, अपने कथन दिए हैं, उनको भी डिटेल में जानते हैं ताकि इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी प्रश्न आपके super tet एग्जाम्स में बने उनको आप इजीली क्लियर कर पाएँ। तो इसके अंतर्गत सबसे पहला पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट सोरेनसन के अनुसार, यानी कि सोरेनसन ने अभिप्रेरणा को किस तरीके से परिभाषित किया है तो उसको जानते हैं। तो अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार बताया, यानी कि सोरेनसन ने अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार बताया। यानी कि अगर आप अपने जीवन में अधिगम करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उसका बेस है आपका अभिप्रेरणा, यानी कि उसका आधार आपका है अभिप्रेरणा। सबसे पहले आपको अभिप्रेरित होना पड़ेगा, तभी आप किसी भी चीज़ को सीख सकते हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि जब आप कभी भी डीमोटिवेटेड हो जाते हैं और किसी भी सोर्सेस के थ्रू जब आप मोटिवेटेड होते हैं तो आपके सीखने की जो गति है वो कितनी बढ़ जाती है, या आप किसी चीज़ को कितनी शार्प माइंड के साथ सीखते हैं। तो इसीलिए सोरेनसन ने बताया है कि अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार। ठीक, तो ये कथन आप सीधा-सीधा ध्यान रखेंगे क्योंकि आपके super tet एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न पूछे जाएंगे कि अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार बताया किस मनोवैज्ञानिक ने। तो अगर आपको ऑप्शन में कहीं पर सोरेनसन दिख जाए तो आप उनके साथ जाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस कथन को भी इजीली समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कथन आपका बनता है वुडवर्थ के अनुसार, यानी कि वुडवर्थ ने भी अभिप्रेरणा को परिभाषित किया है। तो वुडवर्थ के अनुसार अभिप्रेरणा क्या है? तो अभिप्रेरणा वह त्वरित बल है जो व्यवहार को ऊर्जा देता है। यानी कि अभिप्रेरणा को उन्होंने वो त्वरित बल बताया जो व्यवहार को ऊर्जा प्रदान करती है। यानी कि जब भी बात ऊर्जा की आए, यानी कि आपके व्यवहार में जब ऊर्जा की बात आए तो ये अभिप्रेरणा का एक त्वरित बल होता है, और ऐसा मानना है वुडवर्थ का। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स। ये कुछ कीवर्ड्स होते हैं, जैसे ऊर्जा की अगर कभी भी बात आ जाए मोटिवेशंस के फील्ड में तो आप जाएंगे वुडवर्थ के साथ। यानी वुडवर्थ ने अभिप्रेरणा को एक प्रकार का त्वरित बल बताया जो आपके व्यवहार को ऊर्जा देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट है आपके स्टूडेंट्स विलियम mcdougall के अनुसार, यानी कि विलियम mcdougall ने अभिप्रेरणा को किस तरीके से संबोधित किया है। तो विलियम mcdougall के अनुसार अभिप्रेरणा वह शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दशा है जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करती है। यानी कि अभिप्रेरणा एक प्रकार की शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दशा है जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करती है। यानी कि देखिए अभिप्रेरणा को शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशा जो है वो विलियम mcdougall ने बताए हैं। यानी कि अभिप्रेरणा एक प्रकार की शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशा है जो किसी भी कार्य को पूर्ण करने के लिए प्रेरित करती है। तो इसी को ही विलियम mcdougall ने अभिप्रेरणा बताया है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और विलियम mcdougall के अनुसार भी अभिप्रेरणा को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स स्किनर के अनुसार, यानी कि स्किनर ने भी अभिप्रेरणा के संबंध में अपने विचार दिए हैं। तो स्किनर के अनुसार अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग, सीखने का स्वर्णपथ और सीखने का हृदय है। देखिए स्किनर साहब ने अभिप्रेरणा को अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग बताया है, यानी कि अगर आप अधिगम करना चाहते हैं तो उसका सबसे उत्तम राजमार्ग है अभिप्रेरणा। ठीक, उसको सीखने का स्वर्ण पथ भी बताया है, यानी कि सीखने का स्वर्ण पथ भी उन्होंने अभिप्रेरणा को ही बताया है और सीखने का हृदय भी उन्होंने अभिप्रेरणा को ही बताया है। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन आपके स्किनर साहब का है।
कि अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग, सीखने का स्वर्णपथ और सीखने का हृदय, ये सभी अभिप्रेरणा ही है। तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि अभिप्रेरणा का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है और आप किसी भी बच्चे के डेवलपमेंट में, किसी भी बच्चे को यदि आप सिखाना चाहते हैं तो उसका सबसे मुख्य आधार ही है अभिप्रेरणा। इसीलिए टॉपिक आपके super TET exam point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है और आयोग आपसे इस टॉपिक से रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछती है ताकि आपको इस टॉपिक्स के बारे में डिटेल में जानकारियाँ हो और आपके व्यवहार में वो सभी परिवर्तन हो जिससे आप किसी भी बच्चे को मोटिवेट करें और उसे अपने जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रेरित कर पाएँ। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और स्किनर के कथन को भी जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कथन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट कथन है आपका स्टूडेंट्स क्रो एंड क्रो के अनुसार, यानी क्रो एंड क्रो ने भी अभिप्रेरणा को परिभाषित किया है। तो क्रो एंड क्रो के अनुसार अभिप्रेरणा का संबंध सीखने में रुचि उत्पन्न करने से है, यानी कि यदि आप कोई चीज़ सीखना चाहते हैं और उसके लिए आपके अंदर इंटरेस्ट उत्पन्न हो रहा है तो इसका मतलब आपके अंदर अभिप्रेरणा अवश्य ही है। यानी कि अभिप्रेरणा का संबंध होता है सीखने में रुचि उत्पन्न करने से। किसी भी चीज़ को सीखने के लिए यदि आपके अंदर इंटरेस्ट है तो इसका मतलब आप इंटरनली अभिप्रेरित है, ऐसा मानना है आपके क्रो एंड क्रो का। तो स्टूडेंट ध्यान रखेंगे इन सभी कथनों को, क्योंकि सीधा सीधा आपके एग्जाम्स में यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कथन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट कथन है आपका स्टूडेंट्स मैकडोनल्ड के अनुसार, यानी कि मैकडोनल्ड के अनुसार अभिप्रेरणा व्यक्ति के अंदर ऊर्जा परिवर्तन है। यानी कि अभिप्रेरणा किसी भी व्यक्ति के अंदर जो ऊर्जा परिवर्तन होता है, एनर्जी का परिवर्तन होता है, उसी को ही हम अभिप्रेरणा कहते हैं। यानी कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स कि जब भी आप मोटिवेटेड हो जाते हैं तो आपके कार्य करने की जो गति है, आपके अंदर ऊर्जा का परिवर्तन हो जाता है और आपके कार्य करने की गति बढ़ जाती है, जिसको हम अभिप्रेरणा कहते हैं। और ऐसा मानना है आपके मैकडोनल्ड जी का। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और मैकडोनल्ड के अनुसार भी अभिप्रेरणा को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स गिलफोर्ड के अनुसार, यानी कि गिलफोर्ड ने भी अभिप्रेरणा को परिभाषित किया है। तो गिलफोर्ड के अनुसार अभिप्रेरणा विशेष आंतरिक दशा है जो क्रिया को प्रारंभ करने तथा उसे सतत बनाए रखने में सहायता करती है। यानी कि अभिप्रेरणा जो motivation है वो एक प्रकार की आंतरिक दशा है, यानी कि इंटरनली स्टेज है जो किसी क्रिया को प्रारंभ करने और उसे सतत और उसे कंटिन्यू बनाए रखने में हेल्प करती है। यानी कि ऐसी आंतरिक दशा जो किसी क्रिया को प्रारंभ करने, यानी किसी क्रिया को स्टार्ट करने और उस क्रिया को लगातार कंटिन्यू बनाए रखने में हेल्प करती है, ऐसी दशा को हम कहते हैं अभिप्रेरणा। और ऐसा मानना है आपके गिलफोर्ड जी का। तो सीधा सीधा आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है, क्योंकि आपके एग्जाम्स में सीधा सीधा प्रश्न देखने को मिलेगा कि अभिप्रेरणा विशेष आंतरिक दशा है जो किसी कार्य को प्रारंभ करने और उसे सतत बनाए रखने में सहायता करती है। ये कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो अगर इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को मिल जाए तो आप गिलफोर्ड जी के साथ जाएंगे, क्योंकि यह कथन गिलफोर्ड साहब का है।
उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी पॉइंटों को ईजिली समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स, गुड एनफ के अनुसार, यानी कि गुड एनफ ने भी अभिप्रेरणा को परिभाषित किया है। तो गुड एनफ के अनुसार किसी कार्य को आरंभ करने, जारी रखने तथा उसे नियंत्रित करने की शक्ति अभिप्रेरणा है। यानी कि कोई भी कार्य होगा, उस कार्य को स्टार्ट करने, उस कार्य को कंटिन्यू बनाए रखने और उसे कंट्रोल करने की जो शक्ति है, उसी शक्ति को हम अभिप्रेरणा कहते हैं। ऐसा मानना है आपके गुड एनफ जी का। उम्मीद करता हूं कि आप गुड एनफ जी को भी समझ पाए हैं कि उनके अनुसार अभिप्रेरणा किसको कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट, थॉमसन के अनुसार, यानी कि थॉमसन के अनुसार अभिप्रेरणा छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की क्रिया है। देखिए थॉमसन साहब का मानना है कि जो अभिप्रेरणा है वो छात्रों में इंटरेस्ट उत्पन्न करने की क्रिया है। अगर आपने अपने छात्रों में इंटरेस्ट उत्पन्न कर दिया किसी भी चीज़ को लेकर, अगर आपने अपने बच्चों के अंदर रुचि उत्पन्न कर दी, तो उसी प्रोसेस को अभिप्रेरणा कहते हैं थॉमसन साहब। तो इसीलिए ये कथन भी आप ध्यान रखेंगे सीधा सीधा कि अभिप्रेरणा छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की क्रिया है। ये कथन आपके थॉमसन साहब का है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन सभी कथनों को समझ पा रहे हैं और इससे रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे उनको भी आप जान पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कथन और लास्ट कथन आपके इस टॉपिक से रिलेटेड है, क्रैंच एवं क्रचफील्ड के अनुसार। तो क्रैंच एवं क्रचफील्ड ने क्या कहा है अभिप्रेरणा के बारे में? तो क्रैंच और क्रचफील्ड के अनुसार अभिप्रेरणा का प्रश्न क्यों का प्रश्न है, यानी कि सीधा सीधा आपसे पूछा जाएगा कि अभिप्रेरणा का प्रश्न क्यों का प्रश्न है, ये कथन किसका है या ये कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो ये कथन आपके क्रंच और क्रंचफील्ड जी का है। तो इन सभी पॉइंटों को आप ध्यान रखेंगे क्योंकि यहाँ से सीधे सीधे आपके super tet एग्जाम्स में कथन से रिलेटेड प्रश्न बन सकते हैं, क्योंकि ये टॉपिक आपके सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है। तो इसीलिए हम कोशिश करेंगे कि इस टॉपिक को सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर किया जाए जहाँ से हमारे super tet एग्जाम्स में सीधे सीधे प्रश्न बनते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं, अभिप्रेरणा को जान पाए हैं और अभिप्रेरणा के संबंध में जो मनोवैज्ञानिकों के द्वारा अपने विचार दिए गए हैं उन सभी विचारों को भी जान पाए होंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।